नमस्कार स्वागत है अब सभी का हमारी प्रोग्राम बिस्नस की बात में मैं हूँ आपके साथ वन्ना शर्बा अगर आपके पास आधार कार्ड है और यू आईजी आई के डाटाबेस में आपका मुवाइल नंबर रजिस्टर्ड है तो आपका पैन जट पट बन जाएगा कुरोना महमारी के बीच किंद्र सरकार्नी लोहों की जरूरतों को देखते हुए पैन कार्ड बनवाने की नियोंगों को और भी आसान कर गया है अब अपलाई करने के साथ साथ ही आपका पैन नबर जारी कर दिया जाएगा पैन कार्ड के ततकाल आवंतन के लिए वितमंत्री निर्मला सीता रवन ने गुरुपार 28 मैं को अपचारिक तौर पर इस सुविधा के शुरुआत कर दिया हाना कि ततकाल पैन चारी करने के लिए अधार अधारीद EKYC को अभी लॉंच किया है लेकिन इंकम टेक्स डिपार्टमेंट की E-Filing वेबसाइट पर इसके बीटा वर्जन का ट्रायल फरवरी सही चल रहा था पैन कार्ड बनवाने के इस प्रक्रिया की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसके वक्त नहीं लगता और ये सुविधा मुफ में मिल रही थी बता दें कि इस प्रक्रिया से मिलने वाले पैन कार्ड को E-Pen नाम दिया गया है दरसल विक्तमंत्री हिर्मला सीतारमन ने 2020-2021 के बजट के दौरान ही पैन नमबर टुरंथ आवंटन की सुविधा शुरु करने का एलान कर दिया था पैन बनकर घर तक महुचने में 15 दिन से लेकर महीने भरता कवा फ्लब जाता है जिससे कई बार आपको लो नित्यादी लेने में काफी मुश्किली का सामना करना पड़ता है लेकिन सरकार के इस पहल के बाद अब ऐसा नहीं होगा इपैन के अवेजन करने का तरीका बहुत आसान प्रक्रिया पूरी हो जाने पर 15 अंपो का अक्नॉलेजमेंट नमबर दिया जाएगा एक बार अवंटन हो जाने पर इपैन कार्ट को पोर्टल से डाउनलूट किया जा सकता है साथी इमेल आईडे पर भी अवे तक को ईपैन दे जा जा सकता है अब बतादे कि इस साल 30 जून तक आधार के साथ अपने पैन कार्ट को लिंक करना अनिवार रहे है अगर ऐसा नहीं किया जाता है तो पैन कार्ट निश्क्रिये हो जाएगा महतफ़ों बात यह है कि इंकम टेक्स डिपार्टमेंट ने पैन की जगा अधार नबर को इस्तेमाल करने की अनुमती देती है अगर आप हुमारे नए यूजर हैं और आप हमारे चानल से जोई हर अपडेट को जानना चाहते हैं तो हमारे चानल तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए साथी बेल आइकन को दवाना ना भूलेगा ताकि आपको हर अपडेट की नोटिफिकेशन मिलती है इसके साथी इपैन बनवाने की आइकर विभाग की ओफिशिल वेबसाइट का लिंक हमने डेस्क्रिप्शन बॉक्स में दे लिया